हेलो एवरीवन तो आज हम बात करेंगे कि पढ़ने में मन कैसे लगाया जाए। तो ये दिक्कत बहुत सारे स्टूडेंट्स की आ रही है कि हम पढ़ना तो चाहते हैं, लेकिन पढ़ने में मन नहीं लगता। सब्जेक्ट्स बहुत ज़्यादा बोरिंग लग रहे हैं। पाँच मिनट पढ़ते और ऐसा लगता है कि भाई घंटे से पढ़ रहे हैं। रोज सोचते हैं कि भाई कल से पक्का पाँच घंटे पढ़ेंगे, लेकिन वो जो पाँच घंटे है ना, वो आते ही नहीं है कभी। कल हमारा आता ही नहीं है। कल कल करते रहते हैं और लेकिन कभी शुरुआत नहीं कर पा रहे। तो ये दिक्कत बहुत सारे स्टूडेंट्स की है कि पढ़ाई में मन कैसे लगाएँगे, कैसे पढ़ने में CONCENTRATE कर पाए। तो देखो, पहली बात तो आपको जो भी काम करना है ना, आपको पता होना चाहिए कि आपको वो काम करना क्यों है, कि आपको क्यों पढ़ना है और क्या पढ़ना है। अगर आपको यही नहीं पता कि मुझे क्यों पढ़ना है या मैं ये काम क्यों कर रहा हूँ, तो फिर वो अंदर से आपको फील ही नहीं आएगी पढ़ने की। और जब तक आपको अंदर से एनर्जी नहीं आएगी तो आप कैसे पढ़ पाओगे? फिर आता है कि आपको क्या पढ़ना है। अगर आपको यही नहीं पता कि आपको पढ़ना क्या है तो फिर आप क्या ही पढ़ोगे। ये तो वही बात होगी कि आप बाजार गए और आपको पता ही नहीं है कि आपको बाजार में क्या खरीदना है, कि आपको सब्जी खरीदनी है, आपको कपड़े खरीदने हैं, कि आपको फ्रूट्स खरीदने हैं, कि आप क्या काम करने आए हो। तो वो जो डायरेक्शनलेस नहीं होना। तो पहले बात करते हैं कि भाई क्यों पढ़ना है। तो सिंपल सा रीजन है, क्यों पढ़ना है आपको। आपको अच्छे नंबर लेकर आने हैं, कल को आपको एक अच्छी जॉब चाहिए, अच्छी जगह पे आपको सेटल होना है, अच्छे कॉलेज में जाना है, अपने पेरेंट्स को प्राउड फील करवाना है, या फिर जब कल को आपके नंबर आए तो आपको डांट नहीं खानी, आपको खुशी खुशी आपके मार्क्स देखकर खुश होना है। तो ये जो भी आपके रीजंस है उसको थोड़ा याद करो कि भाई मुझे पढ़ना है क्योंकि मैं अपने पेरेंट्स को प्राउड फील करवाना चाहता हूँ। अगर इसके बाद भी आपको कोई रीजन नहीं मिलता कि भाई मेरे को तो समझ नहीं आ रहा मैं क्यों पढ़ूं, तो दो मिनट के लिए ना अपनी आंखें बंद करो और सोचो कि आपको फ्यूचर में क्या करना है। या कल को ये मानकर चलो कि अगर आज आपका रिजल्ट आ जाता है तो आप क्या देखना चाहोगे अपने रिजल्ट के दिन। क्या आप ये देखना चाहोगे कि आपके अच्छे नंबर नहीं आए और आप एक कमरे में बैठे हो, आपके पापा एक दूसरे कमरे में बैठे हैं और आप अपने पापा से आंखें मिलाने से भी डर रहे हो क्योंकि आपके नंबर कम आए हैं, आप छुपते फिर रहे हो उनसे, और किसी रिश्तेदार का आपके घर में फोन आ गया और आप डर रहे हो कि भाई कहाँ मुंह छुपाएं क्योंकि आपके नंबर अच्छे नहीं आए, आपको शर्मिंदगी फील हो रही है, आपको रिग्रेट हो रहा है कि भाई काश पहले पढ़ लिया होता, अगर पता होता कि ये सिचुएशन आनी है। या फिर आप अपनी आंखें बंद करो, आप सोच रहे हो कि भाई मेरे कितने अच्छे नंबर आए हैं, सब आपको कंग्रेचुलेट कर रहे हैं, आपके पेरेंट्स आप पे बहुत ज्यादा प्राउड फील कर रहे हैं, सब आप पे गर्व महसूस कर रहे हैं, आपको खुद पे अपने आप पे बहुत ज्यादा प्राउड फील हो रहा है, आपके घर में बहुत सारी मिठाइयां आई हुई हैं और आप एकदम से खुश हो। आपको कौन सी फीलिंग चाहिए?
तो जो फीलिंग चाहिए उसको चूज करो और अपने लिए पढ़ना शुरू कर दो। तो ये तो थी पहली बात कि क्यों पढ़ना है। तो अब बात करते हैं कि क्या पढ़ना है। ज्यादातर बच्चों को पता ही नहीं होता कि पढ़ना क्या है। एक सब्जेक्ट खोलते हैं, मैथ्स पढ़ना शुरू करा, पाँच मिनट मैथ्स नहीं पढ़ते हैं, साथ में साइंस खोल लेते हैं कि भाई मैथ्स तो बहुत ज्यादा बोरिंग है, चलो साइंस पढ़ के देख लेते हैं। साइंस पढ़ना शुरू करते हैं तो दस मिनट वो पढ़ते हैं, यार ये तो मुझे समझ नहीं आ रहा, ये क्या डेफिनेशन है, इसको कल करेंगे, इसको अगले दिन करेंगे, साइंस बंद कर देते हैं, इंग्लिश खोल लेते हैं। मतलब हमें पता ही नहीं कि हमें पढ़ना क्या है, हमें पता ही नहीं कि हमें फोकस किस चीज पर करना है। अगर हमें पता ही नहीं होगा कि हमें अपनी नजर कहाँ टिकानी है, अपना फोकस कहाँ टिकाना है, तो फिर हम कैसे पढ़ पाएँगे। तो आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या चीज पढ़नी है, एक मोटिव लेके बैठो। अब यहाँ जैसे ही मैंने ये बोला कि एक मोटिव लेके बैठो, एक गोल लेके बैठो, तो इससे हमारे पास आता है एक और पॉइंट। ज्यादातर बच्चे पता क्या कहते हैं, जैसे मैंने अभी आपको ये बातें बताई कि आपको क्यों पढ़ना है, आप एकदम से मोटिवेट हो गए, एकदम आप पंप अप हो गए कि यस अब मुझे पढ़ना है और हम पढ़ेंगे, और आपने जल्दी से आकर अपना टाइम टेबल बना लिया कि भाई कल से पक्का पांच घंटे पढ़ना शुरू, पक्का। और अभी आज का दिन ऐसा है कि आप एक घंटा भी पढ़ाई को नहीं दे रहे और कल से आप सोच रहे हो कि कल से मैं पक्का पांच घंटे पढ़ूंगा। तो देखो सिंपल सी बात है, ये चीज नहीं होगी। अभी आप जीरो पे खड़े हो और आप सीधा सोच रहे हो कि मुझे टेन पर पहुंचना है, तो नहीं होगा। यही मिस्टेक ज्यादातर स्टूडेंट्स करते हैं। हम एकदम से बड़े-बड़े गोल्स बना लेते हैं जो हमारी औकात के बाहर होते हैं और फिर खुद ही स्ट्रेस्ड हो जाते हैं, फिर खुद ही अपने ऊपर बर्डन ले लेते हैं और फिर वो काम करने का बिल्कुल भी मन नहीं करता। क्योंकि जब आप अपने माइंड को इतना बड़ा टारगेट दे देते हो कि भाई कल से पक्का पांच घंटे पढ़ेंगे, तो आपका माइंड और ज्यादा बर्डन में चला जाता है। फिर वो कहता है कि भाई क्या ही पढ़ना, फिर वो आप उस काम को टालने लग पड़ते हो, प्रोकास्टिनेट करने लग पड़ते हो कि भाई कोई बात नहीं, पांच घंटे पक्का पढ़ेंगे, टाइम टेबल मेरे पास तैयार पड़ा है, बस कल पढ़ते हैं। कल आएगा फिर आपको कहोगे यार कल पढ़ते हैं, पांच घंटे पढ़ना है, बहुत बड़ा टारगेट है, तो फिर वो नहीं कर पाते। तो ये चीज नहीं करनी। अब हम क्या करेंगे, हम छोटा टारगेट बनाएंगे। मतलब कि अगर आप दिन में बिल्कुल भी किताबें नहीं खोलते तो आपका इंटरेस्ट तो बनेगा ही नहीं। तो उसके लिए अब आप क्या करोगे, आप ये ट्रिक फॉलो करेंगे। इस ट्रिक में क्या है, आपको सिर्फ फाइव मिनट्स पढ़ना है। ओके, अभी आप अपना पूरा दिन टाइम पास कर रहे हो, उसमें से सिर्फ आपको हर घंटे पांच मिनट अपनी बुक को पढ़ना है। Every hour five minutes. Okay, अगर आपके पास सिक्सटी मिनट्स है तो मतलब आपको उसमें से पांच मिनट अपनी बुक में लगाना है, फिफ्टी फाइव मिनट्स आप टाइम पास मारो, फिर अगले घंटे में पांच मिनट बुक, फिफ्टी फाइव मिनट अपना टाइम पास। एकदम जीरो से शुरू करें उन बच्चों के लिए जिनको बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है।
जब आप ऐसे करना शुरू करोगे तो तीन चार दिनों में आप देखोगे कि आपकी पढ़ने की हैबिट बननी शुरू हो जाएगी। पाँच पाँच मिनट कर कर आप दिन में दो घंटे शुरू में पढ़ना शुरू कर दोगे। और जब एक बार आपकी हैबिट बन गई, रूटीन बन गई, आपका इंटरेस्ट आने लग पड़ा, तो धीरे धीरे जो आपका दिमाग पहले बुक्स से दूर भागता था, उसको रेजिस्ट करता था, बिल्कुल भी बुक्स को पकड़ने को तैयार नहीं था, वो दिमाग अब आपका बुक्स में इंटरेस्ट लेने लग पड़ेगा। उसको चीजें समझ आने लग पड़ेंगी कि भाई यस मुझे पढ़ना है, मुझे मजा भी अब आ रहा है इनमें। सीधा एकदम से आपको कूदना नहीं है, धीरे धीरे चलना है। तो जब चौथे दिन आपको होगा कि यस ठीक है, मैं दिन में एक घंटा तो पढ़ पा रहा हूँ पांच पांच मिनट करके। ऐसे ही चौथे पांचवें दिन आपका वो जो टाइम है बढ़ना शुरू हो जाएगा। आप हर घंटे में से आप टेन मिनट्स पढ़ना शुरू कर दोगे। धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते वो time thirty minutes forty minutes पे पहुंच जाएगा। फिर वो क्या होगा, फोर्टी मिनट्स पढ़ोगे और ट्वेंटी मिनट्स ब्रेक लोगे, फिर फोर्टी मिनट्स पढ़ोगे, फिर वो ट्वेंटी मिनट्स ब्रेक लोगे। और ये एकदम से नहीं होगा, इसको होते होते आपको टेन टू फिफ्टीन डेज लग जाएंगे, लेकिन ये चीज पक्का होगी ही होगी अगर आप ऐसे करोगे। तो ये थी आपकी दूसरी ट्रिक। तो बस आपको ये दोनों ट्रिक्स को फॉलो करना है और मुझे बताना है कि क्या आपका पढ़ने में मन लगा, क्या आपकी वो स्टडी शुरुआत हो पाई। और ये ट्रिक्स पक्का आप पे काम करने वाली हैं अगर आप इसको अच्छी तरह से फॉलो करते हो। फाइव मिनट्स पढ़ना है, ओके, ज्यादा टेंशन नहीं लेनी है, शुरुआत से शुरू करना है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई और आप फ्यूचर में भी मेरी वीडियोस देखना चाहते हो तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, भूलना मत चैनल को सब्सक्राइब करना, और साथ ही में बेल आइकन जरूर दबा देना, क्योंकि फिर आप लोग कहते हो कि दी हमें पता ही नहीं लगता कि आपकी वीडियोस कब आती हैं, क्योंकि आप लोगों ने उसको बेल आइकन जो सब्सक्राइब के साथ होता है आपने उसको वो नहीं दबाया होगा, तो बेल आइकन को याद से दबा देना। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए all the best, bye bye.